हेलो गाइस मेरे चैनल पे आपका फिर से स्वागत है तो जैसा कि आपने टाइटल पढ़ लिया होगा कि मेरा एडसेंस का पिन आ चुका है तो मैं आपको बता नहीं सकता कि मैं कितना ज्यादा खुश हूँ तो इस वीडियो में मैं आपको आपके सारे डाउट के लिए गरूँगा आपको साब कुछ बताऊंगा कि मुझे एडसेंस का पिन आने में कितना टाइम लगा और कहां से आया है या अमेरिका से आया है कि इंडिया से आया है और इसका क्या प्रोसीजर होता है डेटेल्स आप को कहां डालने पड़ती है जिससे आपको Adsense का पिन मिल जाए और एडी संस पिन आपको YouTube पे कहां पे डालना पड़ता है जिससे आप अपनी पेमेंट करें अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो आपके स criteria follow करना पड़ता है जिसको कहते हैं हम 4000 का watch time और 1000 subscriber आपको चाहिए ही चाहिए last 365 days के अंदर जब आप 4000 घंटे और 1000 subscriber पूरे कर लेते हैं तो उसके बाद आपका चैनल अंडर review में जाता है जो आपको एक मेने के अंदर आपको YouTube की तरफ से mail आता है कि आपका चैनल एप्रूव चुका है तो आपको next काम करना है अपना एक AdSense account create करना है और अपने YouTube से link करना है जब आप AdSense को YouTube से link कर देते हैं तो आपके घर पे AdSense अपने पिन डिलीवर्ट करवा देता है आपसे अपका address पूचके आपके जब आप AdSense account बनाएंगे तो वहाँ पे automatic address पूचता है आप बोर डाल देंगे तो आपके घर पे AdSense का पिन आ जाएगा अगर आपका AdSense अप्रूव नहीं हुआ है तो यानि आपने reuse content उठाये किसी और का music उठाये किसी और की voiceover उठाये किसी और का video उठाये तो उसके चक्कर में आपका AdSense कभी अप्रूव नहीं होगा वह illegal content आ पर है तो आपको अपना अपना पिन AdSense की साइट पर डालना है एडसेंस पर आपको साइन करके आपको महां पर बिलिंग एडर्स पूछेगा आपको अपका पिन डालके सम्मिट कर देना है जब आप पिन सम्मिट कर देंगे तो आपको यानि verified address हो जाएगा उसके बाद हो जाते हैं तब महां पर आता है एड़ पेमेंट ऑप्शन जब पेमेंट पर देखे क्लिक करोगे तो लिखा यहां पर हाउट तो आप इसके बाद आप से पूछा जाएगा आपका बैंक कौन सी ब्रांच में आपको वो डालना है आपका आइफ सी कोड डालना है और शिफ के लिए होता है वह आप अपनी ब्रांच से जाके ले शकते हैं नहीं तो आप अपने कस्टमर केर पर कॉल करोगे तो आपको बैनिफिशरी डालना है अपनी नेम डालना है बैंक नेम आइफ सी कोड स्विफ्ट कोड और अकाउंट नमबर डाल कि आप किलिक कर दोगे तो आ इंडियाय पिय्में रिरीस कर दीया और आपके पयमें रिसी को सबच्व को यूटूब की तरफ से एमेल के दौरा आपको प्राप्त होता हुआ करे हहा करेगा तो आपका प्राप्तों था कि लेतर कहा इक है अमेरीका से रिसीव हो आई कि इंडिया से ही तो जैसे कि आपको पता है YouTube का Head Quarter अमेरिका में है पर इंडिया में भी यूट्यूब की ब्रांचिस खुल चुकी है तो अमेरिका की तरफ से इंडिया वालों को एक mail आ जाता है कि ऐसे ऐसे इस ID का AdSense एप्रूव हो चुका है तो इस इंसान को इसके घर पे AdSense का पिन प्रोवाइड कर दिया जाए तो पहले काफी टाइम लगता था लेकिन अब नहीं अब नहीं लगता है अब एक हफते के अंदर आपको AdSense पिन अफ्रूव हो जाता है तो यह थी एक छोटी से जानकारी जैसे कि आपको पता है मेरे को मेरा AdSense पिन मिल चुका है तो मैं काफी जादा खोश हूँ कि मेरा चैनल एप्रूव हो चुका है यूटूब के मोनेटाइजिशन के लिए मैं बस आप सभी का धन्यवाद करना चाहूँ कि आपकी बदूलत मेरा चैनल मोनेटाइज हो चुका है आप सभी का प्यार मेरे चैनल पर बरकरार रहा है तो मैं बस आपको दुआ करूँगा जितने भी मेरे भाई बहन इपना यूटूब पे वीडियो सप्लोड करते हैं त तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ जब मेरे को मेरी पेमेंट रिसीव होगी तो मैं फिर वीडियो बनाऊंगा तो तब तक के लिए जै हिन जै भारत